जय हिंद दोस्तों, आज की क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। उम्मीद है कि पिछली क्लास में आपको अपने एग्जाम से संबंधित अपने जो टारगेट है, जो लक्ष्य है, उसको भेदने में काफी आसानी साबित होने लगा होगा। अब आपको ऐसा लगने लगा होगा कि हम gs और GK को भी हंसकर, मुस्कुराकर और बड़े ही सरल स्वभाव से सीख सकते हैं, यानी अभी तक जो gs का डर था वो आप उसे दूर कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, बिना देरी किए हुए, बिना विलंब किए हुए हम इस सेशन को स्टार्ट करते हैं और उम्मीद है अभी तक आप इस क्लास को शेयर कर चुके होंगे। और यदि आप पहली बार जुड़े हैं और आपको ये सीरीज बहुत अच्छे से क्लियर हो रही है तो बस एक छोटा सा काम कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और अपने से संबंधित दस लोगों को भेजिए जिन्हें आप वर्दी में देखना चाहते हैं, जिन्हें आप दरोगा बनना देखना चाहते हैं, ऐसा जरूर करेंगे। पूछा गया है आपसे तिहत्तरवें संशोधन अधिनियम की मुख्य विशेषताओं के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सटीक नहीं है या सही नहीं है या नहीं की बात की गई है। Which among the following is incorrect about the salient feature of seventy third amendment act. जब भी हम सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट की बात करते हैं तो पिछली क्लास में हमने ये जिक्र किया था सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां जो संविधान संशोधन था वो आपका ये जो संशोधन है वो किसके बारे में था? लोकल गवर्नमेंट के बारे में था, स्थानीय सरकार के बारे में था। आप सभी इस बात को जानते हो, पिछली क्लास में कराया भी था। आपको यह भी मालूम होगा तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत, किस संशोधन के तहत? तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, eleventh schedule added according seventy third amendment of the constitution. उनतीस subject contain करता है इलेवेंथ शेड्यूल। कितने सब्जेक्ट कंटेन करता है? Then answer will be twenty nine, उनतीस विषय इसमें जो जिक्र किया गया था। और सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग uh, किसको स्टैब्लिश किया गया? म्युनिसिपैलिटीज को या फिर uh, पंचायती राज सिस्टम को, यानी पंचायती राज व्यवस्था को या नगर पालिका को। आपने कहा पंचायती राज व्यवस्था को तिहत्तरवीं के तहत। और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग संविधान में बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, twelfth schedule related to which provision. बारह जो सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट है उसके अकॉर्डिंग बारहवीं जो अनुसूची जोड़ी गई, ट्वेल्थ शेड्यूल जो जोड़ा गया वो किस विषय के बारे में, किस प्रोविजन के बारे में? Answer will be municipalities. Is that clear? यहां पर यह पूछा गया कि भाई सेवेंटी थर्ड से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। ये कह रहा है contains twenty nine functional items of the panchayat and deal with article two forty three to two forty three O.
कहता है कि भैया उनतीस विषय कंटेन करता है तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन है, और ये किस अनुच्छेद से संबंधित है? पंचायती राज अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस से दो सौ तैंतालीस ओ के बारे में ये बताया गया है। तो ये वाला स्टेटमेंट सही है। हमें क्या ढूंढना है? इनकरेक्ट, गलत जो है स्टेटमेंट कौन सा है, ये बहुत जरूरी है जब आप एग्जाम में बैठोगे तो। The act has added the eleventh schedule to the constitution. अभी आपको बताया गया था तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, इलेवेंथ जो आपका शेड्यूल है, अनुसूची है, उसको ऐड किया गया, ये भी सही है। The act give a constitutional status to the Panchayati Raj institution. Which act give the constitutional status to the Panchayati Raj system? किस अधिनियम के तहत पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा मिलता है? Then answer will be seventy third amendment, तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत। बिल्कुल सही कहा आपने। The act corresponds to part third of constitution of India. क्या तिहत्तरवें संविधान संशोधन से पार्ट थर्ड से कोई संबंधित है? नहीं है, क्योंकि वो मौलिक अधिकार के बारे में जिक्र नहीं करता, वो पंचायती राज के बारे में बात करता है। तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, यानी A is a right answer. ये स्टेटमेंट क्या है? तिहत्तरवें संविधान संशोधन से सटीक नहीं है, उसके बारे में नहीं बताती, यानी कि उसके बारे में प्रोविजन नहीं है, तो ये क्या होगा? गलत है। और यही आपको पूछा गया है कि कौन सा गलत है, कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है। Answer will be A is a right answer. यहां से आपके पांच प्रश्न बन सकते हैं। तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ? आपने कहा उन्नीस सौ बानवे में हुआ। ये कब इंप्लीमेंटेड हुआ, लागू कब से हुआ? आपने कहा नाइनटीन नाइंटी थ्री। आपसे ये पूछा जाए कौन सा जो है शेड्यूल ऐड किया गया इस संशोधन के तहत, आपने कहा ग्यारहवीं अनुसूची जो कि जोड़ी गई। आपसे पूछा जाए इसमें कितने विषय थे, आपने कहा उनतीस सब्जेक्ट थे, ठीक है। पंचायती राज सिस्टम किस अनुच्छेद से संबंधित है, तो आपने कहा दो सौ तैंतालीस से लेकर दो सौ तैंतालीस ओ के बारे में संबंधित है। एक प्रश्न, एक क्वेश्चन लगभग लगभग पांच से सात क्वेश्चन आपके बना रहा है, और ये एग्जाम में एसएससी सीपीओ में आपको दो हज़ार तेईस में पूछा गया है। सीपीओ के एग्जाम में ये क्वेश्चन बना है, बहुत ही आसान है, इजी है। तो यहां तक अभी आपको समझ में आने लगा होगा कि हम भी बहुत जो कि अच्छे से बहुत इजीली टारगेट कर सकते हैं, और जो एग्जाम में पूछा गया यानी चालीस प्लस आप सीपीओ में कर सकते हैं, ठीक है। पारिवारिक न्यायालय संशोधन अधिनियम दो हज़ार बाईस ने पारिवारिक न्यायालय अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी में संशोधन किया है। आपसे पूछा जाए हाल ही में एक फैमिली कोर्ट अमेंडमेंट हुआ है, पारिवारिक न्यायालय में जो संशोधन हुआ है वो कब हुआ है? सिंपल पूछा गया है कि हाल ही में कब हुआ है, ये भी पूछ सकता है ना। Answer will be two thousand twenty two. हाल ही में जो पारिवारिक न्यायालय संशोधन हुआ है वो दो हज़ार बाईस में हुआ है। दूसरा क्वेश्चन किस प्रकार बन सकता है यहां से? सबसे बड़ा तो हमें gs में यही ढूंढना है ना कि भाई एग्जामिनर का जो दिमाग है वो किस एंगल से सोचता है। हमें एग्जामिनर के माइंड को पढ़ना है तो हमारे पास दो रास्ते हैं।
दो रास्ते कौन से हैं कि सबसे पहला जो रास्ता है कि भाई मान लीजिए यदि आपको किसी को दिमाग को पढ़ना है तो यहां पर आप किसी भी तरह से या तो प्रीवियस ईयर को समझ लीजिए, किसको, यानी कि जो आपके पहले से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बने उनसे पढ़िए, आपको समझ में आएगा कि एग्जामिनर किस वे में क्वेश्चन पूछ रहा है। ठीक है, तो वही हम इससे सबसे पहले कर रहे हैं। और यही जिस तरह से मान लीजिए हमारे कर्मों के आधार पर हमें स्वर्ग की प्राप्ति होती है, सा, साथ ही साथ यदि हमें गवर्नमेंट जॉब यानी सरकारी नौकरी चाहिए तो एक ही मार्ग है, एक ही रास्ता है, वो है आपका practice session, previous year question solved. और वहीं से हम ये देख सकते हैं कि भविष्य में और किस प्रकार एग्जामिनर क्वेश्चन बना सकता है। यस और not clear? तो याद रखना कि आपको इन पर सबसे ज्यादा विशेष ध्यान देना है। हाल ही में पारिवारिक न्यायालय संशोधन अधिनियम हुआ है, आपने कहा दो हज़ार बाईस में हुआ है। यदि यह पूछा जाए कि दो हज़ार बाईस संशोधन यानी फैमिली कोर्ट के अकॉर्डिंग किस फैमिली कोर्ट एक्ट को अमेंड किया है, then answer will be, आप कह सकते हो कि इसमें जो आ, संशोधन किया गया है वो नाइनटीन एटी फोर में किया गया। किसमें किया गया है? नाइनटीन एटी फोर में ये संशोधन किया गया है। तो यहां पर आप ये बता सकते हैं कि इसमें आ, किस चीज को विशेष का ध्यान दिया गया है, then answer will be state government. किसको दिया गया है? State government. अधिनियम को पारिवारिक न्यायालय स्थापित करने की अनुमति देता है। ठीक है, यानी कि जो अभी आपको बताया कि जो अधिनियम है दो हज़ार बाईस में ये अमेंड हुआ है, नाइनटीन फोर्टी फोर संशोधन किया गया है। तो इसमें ये किसको ये अधिकार देता है कि भाई फैमिली कोर्ट आप राज्य में स्थापित कर सकते हो, फैमिली कोर्ट आप राज्य में स्थापित कर सकते हो, जिससे बर्डन कम हो जाएगा। जो भी फैमिली केस से रिलेटेड मैटर होंगे, जो भी चीजें होंगी वो इस कोर्ट में सुलझाया जा सकता है, सॉल्व किया जा सकता है। Then answer will be state government. State government, the act allow state government to establish family court. Which act allow to establish state government to family court? Then answer will be two thousand twenty act. और दो हज़ार बीस एक्ट जो आपका फैमिली कोर्ट है, इसमें किसने अमेंडमेंट किया है, किस फैमिली कोर्ट से हुआ है? Then answer will be nineteen eighty four जो फैमिली कोर्ट था, एक्ट था, उसमें अमेंड किया गया है। नाइनटीन फोर्टी फोर फैमिली court जो एक्ट था उसमें क्या किया है, अमेंड किया गया है, यानी कि संशोधन किया गया है। और हाल ही में कौन सा लाया गया है, तो आप कह सकते हो फैमिली कोर्ट्स एक्ट। हाल ही में जो एक्ट बना है वो कौन सा है? Family court act दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस। क्लियर? नेक्स्ट, यानी कि B is a right answer, B is a right answer.
दिल्ली नगर निगम संशोधन विधेयक दो हज़ार बाईस का उद्देश्य समन्वित और रणनीतिक योजना, संसाधनों के इष्टतम उपयोग उत्तम उपयोग के लिए एक मजबूत सेटअप सुनिश्चित करने के लिए दिल्ली के नगर निग, निगमों को एकजुट करना है। यानी कि हाल ही में दिल्ली में नगर निगम विधेयक हुआ ही काफी मोस्ट इंपोर्टेंट है और इसे भी एसएससी सीपीओ में दो हज़ार तेईस में इसे पूछा गया है। The Delhi Municipal Corporation Amendment Bill two thousand twenty two aim at unifying Municipal Corporation of Delhi to ensure robust setup for synergized and strategic planning, optimal utilization of resources। आपको पता होना चाहिए वर्तमान में जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है वो सिंगल बॉडी बना दिया गया है, यानी कि इनको क्या किया है, निगमों को एकजुट कर दिया। कितने निगमों को? आपने कहा थ्री थ्री जो आपके म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन थे उनको मर्ज करके सिंगल ही बॉडी बना दिया गया है पूरा, जिससे हम जो है जो रिसोर्सेज हैं उनको यूटिलाइज कर सकें, समान रूप से उनका उपयोग कर सकें, कोई भेदभाव ना हो, किसी तरह की मान लीजिए प्रॉब्लम या चैलेंजेस फेस ना करने पड़े। क्लियर? तो यहां पर ये कहेंगे A is a right answer. क्या पूछा गया आपसे, कितने के लिए दिल्ली के नगर निगमों को एकजुट करना है, कितने को? Three. Three is a right answer. भारतीय संविधान के निम्नलिखित संवैधानिक संशोधन अधिनियम में से किसने लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के चुनावों के लिए मतदान की आयु इक्कीस से घटाकर अठारह वर्ष कर दी है? यह भी एसएससी सीपीओ दो हज़ार तेईस में आपका पूछा गया है। Which among the following constitutional amendment act of the Indian Constitution reduce the age of voting from eighteen to twenty, uh, twenty-one to eighteen for election to the Lok Sabha and the Legislative Assembly of the state? Then answer will be, आप कह सकते हो according sixty first according sixty first amendment, यानी इकसठवें संविधान संशोधन के तहत अमेंडमेंट कौन सा संशोधन हुआ था? इकसठवां संविधान संशोधन। जो वोटिंग राइट है, वोटिंग जो राइट है, वोटिंग जो अधिकार है, वो कितना कर दिया? Reduce from twenty one to from twenty one to eighteen. ठीक है, किस संशोधन के तहत? इकसठवें, यानी कि B is a right answer, B is a right answer. यानी कि किस संशोधन के तहत, किस अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग वोट देने का जो अधिकार है, राइट टू वोट है, वो इक्कीस से अठारह कर दिया गया। Then answer will be sixty one, sixty one, sixty one is the right answer. In which year? Then answer will be nineteen eighty eight. उन्नीस सौ अट्ठासी में इकसठवां संविधान संशोधन हुआ था। इसके तहत जो वोट देने का अधिकार था वो इक्कीस से अब अठारह कर दिया गया है। किसमें आया है? आपके सामने है एसएससी सीपीओ दो हजार तेईस।
भारतीय संविधान में कौन सा संशोधन उच्च न्यायालयों के अधिकार क्षेत्र को केंद्र शासित प्रदेशों तक विस्तारित करने से संबंधित है? भारतीय संविधान में कौन सा संशोधन उच्च न्यायालयों के अधिकार क्षेत्र को केंद्र शासित प्रदेशों तक विस्तारित करने से संबंधित है? यह पूछा गया है आपसे। Which amendment, किस अमेंडमेंट के according the Indian Constitution is related to extension of jurisdiction of High Court to Union Territory। यानी कि हाई कोर्ट के पास ये अधिकार है, ये ज्यूरिडिक्शन है कि वो यू टी तक अपने आप को विस्तार कर लिया, लेकिन किस संशोधन ने उसे ये शक्ति दी, ये पावर दिया, तो ये आपको मालूम होना चाहिए। आपसे पूछा जाएगा नाइन्थ अमेंडमेंट, सेवंथ या फर्स्ट या thirteen, then answer will be seventh amendment is the most important. सातवें संविधान संशोधन के तहत, ठीक है, according which amendment, then answer will be seventh. इस संशोधन के तहत उच्च न्यायालयों को अधिकार दिया गया कि वो अपने पावर को, अपने ज्यूरिडिक्शन को केंद्र शासित प्रदेशों तक अपने पास रखेंगे। ये भी आपको सी पी ओ में पूछा गया है। ये क्लियर है कि यदि यदि आप प्रैक्टिस सेशन को कंटिन्यू फॉलो करते हो तो आप किसी भी एग्जाम में बैठ जाना, जिस तरह से जो हम नए प्रश्न बनाने की प्रकार की जो कोशिश करते हैं उससे बाहर नहीं आएगा, इस बात की गारंटी है। ये एश्योरिटी है आपको कि उससे बाहर नहीं जाएगा। जी हां दोस्तों, यदि आपको विश्वास नहीं है इस क्लिप को नोट कर लेना, इसे रिकॉर्ड कर लेना, साइड में रख लेना, जिस एग्जाम में बैठ जाना और उसके बाद एग्जाम में सीधे तौर पर वही प्रश्न आपको मिलेंगे और इससे ज्यादा क्या कर सकते हैं। उसके बदले में सिर्फ इतना करना है कि ज्यादा से ज्यादा चैनल को सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है और अभी तक अगर आप सुन रहे हैं तो छोटा सा कमेंट भी छोड़ देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आपके करियर से संबंधित चीजें और भी आगे बढ़ाने का प्रयास करेंगे। आपका ये जो प्यार है ये भरपूर ऊर्जा से भर देता है और हर दिन कुछ बेहतर प्रयास करने की भावनाओं के साथ आगे बढ़ते हैं। उसी प्रकार आपको भी मेहनत करते रहने चाहिए। यदि अभी तक आप क्विट करने के विचार में तो ऐसा नहीं करें। एक एक क्वेश्चन हमारे जो है, एक प्रश्न दस क्वेश्चन बना रहा है तो काफी नुकसान हो सकता है। भारतीय संविधान के इकहत्तरवें संशोधन में कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली भाषाओं को अनुसूची में शामिल किया गया है। The seventy first amendment, इसकी बात करते हैं, then answer will be seventy first amendment. इकहत्तरवां जो संविधान संशोधन हुआ था उसमें किस भाषाओं को जोड़ा गया, ये भी क्वेश्चन बन सकता है, ये भी प्रश्न बन सकता है। हमें करना क्या है, ज्यादा से ज्यादा सोचना है कि एग्जामिनर क्या क्या पूछ सकता है। आपसे पूछा जाएगा Konkani language added in eighth schedule according which amendment, किस संशोधन के तहत कोंकणी भाषा को आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया। Answer will be seventy first, यानी कि इकहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया। आपको क्या पूछा गया है, Constitution including Konkani, Manipuri and Nepali language in the in which schedule, किस शेड्यूल में जोड़ा गया ये पूछा गया। Then answer will be eight schedule. आपको पता है कि भाषा से संबंधित कौन सा शेड्यूल है, आपने कहा एट शेड्यूल। और ये वर्तमान में कितनी टोटल लैंग्वेज है एट शेड्यूल में? टोटल लैंग्वेज की बात हम करते हैं, कुल भाषाओं की बात करेंगे, आपने कहा बाईस। कितनी भाषाएं हैं? बाईस भाषाएं, ठीक है। अगर भाषाओं के बारे में पूछा जाए और यदि ये पूछा जाए कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली जो लैंग्वेज है वो किस अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग हमारे एट शेड्यूल में जोड़ा गया, आपने कहा सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट। टोटल कितनी भाषाएं आठवीं अनुसूची में, आपने कहा बाईस लैंग्वेज है, ट्वेंटी टू लैंग्वेज है। ये भी आपका सीपीओ में क्वेश्चन पूछा गया है। अकॉर्डिंग वन जीरो थर्ड यानी कि एक सौ तीन वे संवैधानिक संशोधन अधिनियम की वैधता पर सर्वोच्च न्यायालय के फैसले पर संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Which of the following statement are correct regarding Supreme Court judgment on validity of one zero third Constitutional Amendment Act? कि भाई जो हमारा एक सौ तीनवां संविधान संशोधन हुआ था, जब जब एक सौ तीन की अमेंडमेंट की बात आती है आपको ये क्लियर होगा कि इस संशोधन के तहत एक नया अनुच्छेद जोड़ा गया जिसे हम अनुच्छेद पंद्रह का पार्ट सिक्स क्लॉज कहते हैं। अनुच्छेद पंद्रह का छठवां जो भाग है, सिक्स जो पार्ट है वो जोड़ा गया, ठीक है। कई बार ये सीजीएल, सीपीओ और सीडीएस, पिछली बार ये यूपी पीसीएस में पूछा गया था, ठीक है। यानी तमाम एग्जाम जो आ रहे हैं उसमें यह पूछा गया है कि एक सौ तीनवें संविधान संशोधन के तहत जो ईडब्ल्यूएस को रिजर्वेशन मिला, आप सभी को मालूम है दस परसेंट मिला, वो किस अनुच्छेद में बताया गया, किस में जोड़ा गया? Then answer will be fifteen का सिक्स पार्ट में ऐड किया गया। एक आर्टिकल और भी ऐड हुआ वो है सिक्सटीन का सिक्स, ठीक है। एक फिफ्टीन का सिक्स और दूसरा सिक्सटीन का सिक्स, ये जो है क्लॉजेज आर्टिकल्स ऐड किए गए हैं। तो इसमें ये पूछा है कौन सा स्टेटमेंट सही है, देख लेते हैं। The Supreme Court rejected the validity of one zero third Constitutional Amendment Act by unanimous decision. ये गलत हो जाएगा, रिजेक्ट थोड़े नहीं किया था सर्वोच्च न्यायालय ने। The amendment provided a ten percent reservation for economically weaker section, बोले तो E W S, E W S economically weaker section in government jobs and educational institution. बिल्कुल सही सुना आपने कि भाई वन जीरो थर्ड अमेंडमेंट एक सौ तीनवें संशोधन के तहत दस परसेंट कितना आरक्षण दिया गया, आपने कहा सर दस परसेंट। क्लियर, किसको? ईडब्ल्यूएस बोले तो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन। किसमें मिलेगा ये? जितने भी आपके गवर्नमेंट जॉब है, पब्लिक जो अपॉर्चुनिटी है, प्लस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में भी आपको टेन परसेंट रिजर्वेशन दिया जाएगा, यानी कि B is a right answer, B is a right answer. Clear. Next, संवैधानिक पीठ ने तीन दो बहुमत से साथ ई डब्ल्यू एस आरक्षण के दस परसेंट को दस परसेंट को बरकरार रखा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अनुसार एक सौ तीनवां संविधान संशोधन वैध है, हालांकि यह भारतीय संविधान की मूल संरचना का उल्लंघन कर रहा है। ये किसने कहा था? तो यहाँ पर आपसे पूछा गया, ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिए गए हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन थोड़ा रॉन्ग टाइप हो गया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, पिछला ही क्वेश्चन था। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन विधेयक, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन विधेयक दो हज़ार इक्कीस को जो मार्च दो हज़ार इक्कीस में पारित किया गया था, ने राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार अधिनियम में संशोधन किया। The government of National Capital Territory of Delhi Amendment Bill two thousand twenty one which was passed in March twenty one amended the Government of National Capital Territory of Delhi Act। ये सी पी ओ आपके दो हज़ार बाईस में पूछा गया है कि इसमें से किसमें अमेंड किया गया था, तो आप कहोगे हाल ही में हुआ है, लेकिन किस एक्ट में हुआ है? Government of National Capital Territory Delhi Act, then answer will be nineteen ninety one. Nineteen ninety one में इसमें अमेंड किया गया है। D is a right answer, D is a right answer. ये दो हज़ार बाईस में सी पी ओ में आपके पूछा गया है, तो बहुत ही सामान्य था कि आपको हाल ही में दो हज़ार इक्कीस में राष्ट्रीय राजधानी जो क्षेत्र है दिल्ली सरकार विधेयक लाया गया था, उससे संबंधित दो हज़ार इक्कीस में, और जो मार्च में पारित हो चुका था, पास आउट हो चुका था, लेकिन इसने संशोधन किस अमेंडमेंट में और संशोधन किया, आपने कहा nineteen ninety one, nineteen ninety one. उम्मीद है कि हमें यहां तक बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा, और इसी तरह से आगे और बढ़ने के लिए, इसी तरह से और ज्यादा से ज्यादा नॉलेज आगे बढ़ाने के लिए हम जुड़े रहेंगे, और फिर से हम नेक्स्ट क्लास में आपसे मिलेंगे। बहुत बहुत आभार।